तो फ्रेंड्स यह एक TCL CRTT भी है आज इस पर हम कैसे कनेक्ट करेंगे Tata Play Setup Works नहीं देखेंगे इस वीडियो में दिखें यहाँ पर TCL लिखा हुआ है तो इस पर Tata Play Setup Works को कनेक्ट करेंगे तो हला कि मैं फिलाल एक Stender Definition Setup Works को कनेक्ट अरा धिकर एक Stender definition Setup Works है और उसका पीछे कुछ कनेक्ट है जेक सब्से पहले हम यह सारे जेक को Remove कर लेते हैं यहां से इसे सारे जेक को मैंने रिमूब किया तो पिला के साथ पिला हों ओना जेक अब अर शाफित के साथ शाफित और लाल के साथ यहां पर लाल कनेक्ट होगा और बाकी जो इसका दुसरे साइड है यह मेरे टीबी के साथ कनेक्ट होने होला है और यह पावर एडप्टर है तो यह पावर एडप्टर को कनेक्शन यहां पर हो जाएगा तो यहां पर यह पावर एडप्टर कनेक्ट करेंगे ह करते हैं तो आप तरपर जदातर टीवी का साइट पर होता और कुछ टीवी का साइट पर होता कनेक्शन तो यह पर दिखे यह उप्षिंस नहीं है उसका डिया वगरा दिया हुआ है बट यहां पर आपको इन और आउट देखके करना यहां पर मेरा इसा कुछ connection नहीं है तो आपका अगर वेक साइड में हो तो इन उला options को देख के connect करें तो यहां पर मैं साइट पर connect कर ला तो यहां पर साइट पर दीके में डिश एंटिना से जो भी केवल आया हुआ इससे कनेक्ट करेंगे यहाँ पर कर लिया यहां से मेरा दीके बिल्कुल बिंदाश चल रहा है तो आपका अगर कभी से आपका करना चाहो हूँ कि मैंने यापे standard set of box को connect किया है कोई भी CRTTP के साथ अब गर connect करना चाहो आपका टाटा प्ले set of box को तो आप भी इससी प्रोसेस से connect कर सकते हो तो मैंने आपर TCL CRTTP को connect करके दिखाया वीडियो अगर पसन है तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह से और important videos पाने के लिए मिलते फिर से एक और नया वीडियो मे तब तक के लिए जैन बंदे मातरम